हालो फ्रेंड्स साथ है मेरी चैनल में आज मैं आपको इस पार्ट में तीन टोपिक में कभर करने वालों आपको यह तीनों एक दूसरे से कनेक्टेड है इसलिए मैं तीनों कभर कर रहा हूं क्योंकि जैसे अगर आप कोई फाइनल हो जाती है तो उसको आप सेपरेशन के लिए सेपरेशन करना पड़ता है उसके बाद उसकी पैकेजिंग बनाके उसको प्रिंटर को या जिसको भेजना है अब उसको भेज सकते हो इस इसी प्रोसेस में आपको एक प्रिफलाइट टूल होता है जो कि आपको सेपरेशन करने में और आपको उसकी कम्या को दूर करने में हेल्प करता है तो इस तीनों के बारे मैं आपको बताऊंगा इसी सेंपल वाले फाइल में बताऊंगा जहां पर मैं आपको भी बता रहा ह कि इसके error को चेक करूँगा तो pre-flight क्या होता है कि नाम से लग रहा है कि flight से पहले तो इस file को printer को भेजने या output निकालने से पहले इसकी जो गलती है उसको आप चेक कर सकते हो तो pre-flight से क्या होगा कि आप जैसे देखो यहां पर यह green दिखा रहा है मतलब कुछ भी गलती नहीं ह लेकिन specific कई चीजों को आप अगर आप find करना चाहते हो तो इसको आप यहां से जाके specific चीज को find कर सकते हो जैसे कि मैं आपको बता दूँ जैसे मालो कहीं पर RGB color है कहीं images में या image कोई बहुत ज़्यादा छोटी है टेक्स है और 5 से छोटी आपको ऐसे नजर नहीं आ रही है यह और भी कई सारी चीजे हैं जहातर हम RGB color को find करने के लिए इसका tool का use करते हैं और तो मैं आपको दिखाता हूँ इसको कैसे करते हैं यहां पर double click करेंगे तो यह pre-flight का आपको panel खुल जागा तो इसमें देखो basic अभी यह working कर रहा है तो इसके अंदर यहां पर जाएंगे य कस्तूरी digital publishing इसमें कुछ भी अपने नाम से बना सकते हैं तो मैं यहां पर करता हूँ plus तो देखो यहां पर new हो गया और यहां पर हम एक नाम देते हैं नाम देते हैं यहां पर test ठीक है test नाम दे दिया और इसको ok कर दिया ठीक है यह अभी इससे पहले मार उसमें define भी कर सकत हैं जब की हमें error में show करें अभी green है अगर मालो color में जाते हैं तो मालो image में जाते हैं और image के अंदर इस पर click करेंगे तो इसमें बहुत सारा option खुल जागा ठीक है तो image में अगर कहीं पर RGB color हो तो मैं highlight कर देए हमें इसको बताना है तो और देखो resolution को भी हम इसमें check करा सकते resolution किसी कम है क्या है और इसमें देखो मैं RGB color set करूंगा कि अगर कहीं पर RGB है तो यह हमें बताए तो image से नहीं इसमें color में हो गई है color में जाएंगे यहां पर click करेंगे तो इसमें देखो यहां पर click कर देता हूं RGB ठीक है RGB अगर कहीं भी होगा तो यह हमें error show कर देगा इस पर click कर दिया ठीक है और हम preflight mode यहां से basic से यह वाला test change कर देते हैं ठीक है सब जो प्लेट में दिखा रहे है color ठीक है यह जहां जहां आपको RGB color यह जुआ है यह देखो अबर print और image image जो मैंने इसमें 13 image लगाए है इसके अंदर यह बोल रहा है कि कुछ कुछ इसमें है दिकत इस तरीके से इसमें error बताता है और error और इसमें define कर सकते हैं दुबारा से तो अब देखना error काम हो जागा आपके वाल 22 error दिखा रहा है ठीक है इस तरीके से जिस चीज को आपको यहां से select करना है उस चीज को आप select कर सकते हो अब देखो इस पर click करेंगे तो यह इस पर double click करेंगे तो यह दिखा देगा यह जो image है यह RGB color यह जुआ है इस तरीके से यहां पर जैसे click करेंगे तो उस image पर direct पहुंच जाएंगे जैसे double click करेंगे ठीक है तो यह इसका काम होता है अब देखो यहां पर आप link खोल सकते हो और link में भी check कर सकते हो जहां पर यह बता रहा है अब देखो यह RGB color है three number image यह सब जो भी use हुआ इसके अंदर यह सारा यह RGB है अगर इस RGB को CMY के करेंगे तो यह यहां से खतम हो जागा देखो मैं आपको करके दिखाता हूँ जैसे 22 है यह वाली एक image है इस पर right click करूँगा और इसको मैं click करूँगा edit with और यहां से जाएंगे Photoshop तो यहां समय इसका जो mode है change करूँगा तो यह error यहां से कम जाएगा तो इस काम में यह आता है इसका लमा भी बहुत सारा इसका काम में एक और आपको एक्जामपल यहां बताऊँगा अब इसका mode देखो change करता हूँ image में जाता हूँ और mode में जाके यहां पे CMY कर दिया okay कर दिया और इसको यहां से बंद कर दिया ठीक है अब यहां पर आ जाते हैं in design के अंदर यह दो को change हो गया यह दो कि यहां पर 21 हो गया तो इस तरीके से इसका यह कर सकते हो और भी अगर कोई font मालो हमने यहां पर यह जह समालो thanks है इसका मैं font कर देता हूँ 6 ठीक है अब गलती समालो 6 हो गया है और भी कई जगा हो गया हमें इसको पकड़ना है कि कहां कहां पर 10 से छोटा font है कहां पर इसी दुबारा से इसमें click करेंगे और इस profile में जाओगे define profile में test वाले के अंदर अब नीचे आओगे और इसमें font देखो text यह है text और text में जाओगे और नीचे यहाँ पर font का size अफशेट कर सकते हो कि इससे अगर कम हो तो यह हमें बता दे minimum type face है यह इस पर click करो इसको expand करो minimum अगर 10 से कम हो मालो यहाँ पर 8 कर दो आठ के नीचे हमने कर दिया नी इसको पकड़ लेगा इस पर click कर दिया और इसको कर दिया ठहिए यह यहां पर देखो type is to a small आ रहा है यहां पर error ठीक है और इसमें error में यह show कर देगा कि क्या है देगो इस पर double click करूँगा तो यह यहां पर पकड़ लेगा कि कहां पर error आ रहा है इस तरीके से आप इसको पकड़ सकते हो और इसको use कर सकते हो pre-flight को इसके अलावा नेक्स टोपिक जो है pre-flight आपको आसा करता हूं समझ में आ गया होगा अब इसको मैं नॉर्मल कर देता हूं और इसको मैं अभी basic पर कर देता हूं इसको यहां से मैं यह basic कर दूँगा तो error सारे खतम हो जाएगा अब देखो इसके अलावा है separation अब separation का क्या होता है कि जैसे आप printing के लिए file भेजते हैं तो उसमें अगर कोई अगर आपकी file दो color किये तीन color किये चार color किये तो उसमें separation देखते हैं कि हम उससे ज्यादा color तो नहीं है जाद तर यह जब offset printing होती है उसमें separation करने की जोड़त पड़ती है डिजिटल printing का आपको separation की जोड़त नहीं पड़ेगी तो separation आपको जो खुलता है आपको Ctrl-Shift और F6 क्लिक करेंगे तो separation का यह preview आपका खुल जाएगा इसका shortcut की मैंने बता दिया और यहां पर जाएंगे तो आपका separation आएगा मैं देख रहा हूं क्योंकि मुझे shortcut की याद है तो output हाँ देखो आउटपूट में जाएंगे तो यह आजागा आपका separation shift F6 तो separation आ गया यहां से off है यहां से separation on कर दो अब यहां से आप इसको एक-एक इंग को काइड कर करके देख सकते हैं कि कौन सा कलर कितना यूज हुआ है ठीक है इसका काम होता है जब मालो आपका black in white book है तो उसमें अगर आप चेक करना चाहते हो कहीं color यूज तो नहीं हुआ है तो इसको माल हमने यह registration color इसमें डाल दिया है अक्सर हम word से जब data लाओगे तो यह आरजीव color में आता है तो जैसे हम black को hide करेंगे तो यहां पर देखो यह color सो करेगा तो इसमें इसका मतलब चारो color mix हो रखा है ठीक है इसका मतलब हमें इसको black में करना पड़ेगा अगर यह ऐसे छूट जाएगा अगर प्रिंटिंग होगा तो यह मोटा मोटा दिखेगा यह एकदम साफ दिखेगा यह थोड़ा साइड का इसका corner जो है यह blur blur सा दिख सकता है क्योंकि चार बार इंक छपेगा क्यों black के उपर तो इस तरीके से इसमें आप को separation करने के जड़त पड़ती है तो यह थोड़ा advanced level का है आपको senior आपको बताएंगे अगर आपको नहीं job करते हैं तो इस सीख सकते हो तो आसा करता हूं कि आपको separation और जो preflight दो आपको अभी तक समझ में आ गया होगा अभी मैं सारे error को भी खतम नहीं कर रहा हूं आपको मै क्यों बता रहा हूं इसका लाओ जो third point है इसके अंदर यह package creation तो यह तीनों एक दूसर से connected है अगर आपकी फाइल सारी complete हो गई है सब कुछ सही है तो इसको आप package बनाओगे package बनाने के पहले वही rgv और separation चेक करना होता है अब package बनाने के लिए उससे पहले आप file में जाके इसपे package पे click करोगे तो एक बार check कर सकते हो कितने error आ रहा है इसके अंदर देखो font में कोई error तो नहीं है link में कोई error तो नहीं है यहाँ पर check करना होता है को immediate तो इसमें बहुत सारे चीज का बहुत अलग-अलग मतलब होता है तो आपको detail में अभी starting में साथ समझ मना आए कि बहुत ही बारिक वाली चीज है इसके अंदर तो बाद में आपको समझ में आए यहाँ पर जो भी error यहाँ पर बता देगा देखो यह देखो यहाँ पर आठ इमेज है जीरो मोडिफिकेशन जीरो मिशिंग देखो यहाँ पर सबकु जीरो आरा 6 RGB कलर यह दिखा रहा इसके फॉंट में यह समय आपको लिंक कोई मिशिंग है तो मिशिंग है बता देगा इंबेड है तो इस सारे चीज यहाँ पर आपको बता गए दो को सारी लिंक यहाँ पर हाई कनेक्टेड है तो अब यह सब को सही है तो यहाँ पर पैकेज पर क्लिक करो पैकेज पर जैसे क्लिक देखो यहां पे Desk Office package हमारा बन गया है तो देखो इंडियन की फाइल है और इसमें सारे font आ गए जो भी इसमें font यूज हुआ है और जो link है सारे इसमें अंदर link आ गए है तो किसी भी computer में अगर यह फाइल खुलेगी तो बिल्कुल connected link के साथ खुलेगी अगर link नहीं भी खु separation बन गया तो इसमें मैंने आपको यह तीन topic cover किया preflight separation और package कैसे बनाते हैं तो आसा करते हैं short description मैंने दिया है यह बड़े बड़े topic भी एक तरीके से देखा जाया तो इसमें practical experience करेंगे तो और आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा और कोई आपको कहीं दिक्कत बतार है अगर करते हैं तो comments में लिखके बता सकते हैं मैं आपको कोशिश्च करूँगा जो इसका answer दूँ या उसके अलक्से में video बना दूँगा thanks for watching please like share and subscribe